बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि अगर आप में से कोई भी व्यक्ति जो कि पुणे से मैरिज करना चाहते हैं, स्पेशल मैरिज एक्ट के माध्यम से शादी करना चाहते हैं, तो मैं आपको पूरा प्रोसेस इस वीडियो में बताऊंगा। देखिए, अगर आप कपल हैं और आप में से कोई एक भी पुणे के रहने वाले, बहुत सारे लोग जिनकी जॉब होती है, खासतौर से आर्मी के लोग जो कि पुणे में रहते हैं, वो कहीं और के रहते हैं और पुणे में बहुत समय से उनकी सर्विस हो रही होती है, तो वो भी चाहते हैं कि उनकी शादी जो है वो स्पेशल मैरिज एक्ट के माध्यम से हो जाए। आप स्पेशल मैरिज एक्ट कई सारे वीडियोस में आपने सुना होगा, आप जानते होंगे। उसमें कस्टमरी मैरिज यानी कि उसमें मैरिज को परफॉर्म नहीं किया जाता है, बल्कि आप मैरिज रजिस्ट्रार के पास में जाते हैं और वहां पे मैरिज के लिए जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उस पर साइन करते हैं और साइन करने से ही आपको मैरिज सर्टिफिकेट मिल जाता है। यानी कि बिना मैरिज के कस्टम्स को परफॉर्म किए ही आपकी शादी लीगल तरीके से हो जाती है और आपको पूरा legal rights as a husband और वाइफ मिल जाता है। Document across India world wide वो वैलिड होता है। तो वो मैरिज अगर आप पुणे से करना चाहते हैं तो क्या क्या रिक्वायरमेंट है। नंबर वन रिक्वायरमेंट ये है कि कपल में से कोई भी एक अगर पुणे का रहने वाला है, रहने वाले से मतलब ये है कि अगर आपका आधार कार्ड, आपके आधार कार्ड पे पुणे का कहीं का भी एड्रेस हो तो आप पुणे से मैरिज को कर सकते हैं स्पेशल मैरिज एक्ट के अंदर। नंबर वन बात तो ये हो गई। नंबर टू बात यह है कि आपका जो एज है वो पूरा होना चाहिए, यानी लड़की की एज 18 वर्ष और लड़के का 21 वर्ष पूरा होना चाहिए। तो ये सेकंड चीज हो गया। और बर्थ जो आपको डॉक्यूमेंट देना होता है उसमें तीन चीजें चाहिए होता है। पहला चीज तो ये चाहिए होता है कि आपके बर्थ का प्रूफ होना चाहिए, यानी बर्थ सर्टिफिकेट हो या टेंथ की मार्कशीट हो। आपके रेजिडेंस प्रूफ के तौर पे आपका आधार कार्ड हो और आईडी प्रूफ में PAN card, voter ID, passport कुछ भी हो तो चलेगा। तो ये तो हो गया डॉक्यूमेंट। फोटो छह छह चाहिए होते हैं। ये डॉक्यूमेंट आपको क्लियर हो गया। उसके बाद से आप जैसे ही आप हमारे पास कॉल करेंगे, हम बुकिंग कराते हैं। बुकिंग कराने के बाद से आपको अपना सॉफ्ट कॉपी हमारे पास भेजना होता है, डॉक्यूमेंट्स का सॉफ्ट कॉपी भेजना होता है। जब सॉफ्ट कॉपी आ जाएगा तो हम स्पेशल मैरिज एक्ट के लिए अप्लाई कर देंगे, आपको आना नहीं होता है। दूसरा चीज, जैसे ही आपका डॉक्यूमेंट आया, हमने अप्लाई कर दिया। अप्लाई करने के बाद से 30 दिन के बाद, 30 दिन के बाद अगले दो महीने तक आप कोई भी एक डेट चूज कर सकते हैं। यानी 30 दिन बीत जाएगा, जिस दिन हमने अप्लाई किया उसके 30 दिन के बाद अगले दो महीने तक कोई भी एक डेट आप चूज कर लीजिए। जो भी डेट आप चूज करेंगे उस दिन आपको पुणे हमारे ऑफिस में आना होगा और जब आप हमारे ऑफिस में आएंगे तो हम आपके मैरिज को उसी दिन मतलब रजिस्टर्ड करा देंगे और उसका सर्टिफिकेट भी आपको हैंड टू हैंड प्रोवाइड करा देंगे, उसको ऑनलाइन आप चेक भी कर सकेंगे। तो ये पूरा प्रोसेस होता है। आप किसी भी धर्म के हो, किसी भी जाति से हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप आराम से स्पेशल मैरिज एक्ट के थ्रू पुणे में शादी कर सकते हैं। अगर आप कहीं और के भी रहने वाले हैं और पुणे में आप रहते हो, आप रेंट एग्रीमेंट बनवा लें, आधार कार्ड को अपडेट करवा सकते हैं और उसके माध्यम से शादी कर सकते हैं। अगर आपको क्वेरी करना हो तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर double eight double zero triple four triple five पर सुबह नौ बजे से लेकर शाम को आठ बजे तक कॉल कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट पहले दलीला डॉट इन थी, अब बदल चुकी है, lead India dot law हो गया है। आप इस पर विजिट कर सकते हैं और आप जो भी डिटेल्स चाहिए उसको जान सकते हैं, देख सकते हैं। ईमेल करना हो तो care at the rate lead India dot law पर ईमेल भी कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video. Thank you.